नमस्कार दोस्तों, आप सभी के इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज का ये वीडियो जितने सारे विद्यार्थी Akanksha 40 एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उन तमाम विद्यार्थियों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आप लोगों को मालूम होगा, आप लोगों ने Akanksha 40 का जो फर्स्ट Exam है वो दे चुके हैं, ठीक है। अभी इंतजार कर रहे हैं सेकेंड Exam के रिजल्ट का, ठीक है। अभी मैं आपको बताऊँगा कि अभी से आप लोगों को सेकेंड Exam की तैयारी क्यों करनी चाहिए, क्योंकि मैं आपको बता देना चाहूँगा कि देखिए फर्स्ट Exam के रिजल्ट के बाद आपको बिल्कुल भी वक्त नहीं मिलेगा सेकेंड Exam की तैयारी के लिए, ठीक है। इसीलिए अभी से सेकंड Exam की तैयारी करना शुरू कर दीजिए, ठीक है। सेकंड Exam में आप लोगों को क्या पढ़ना है, जो है कम चीज़ पढ़ करके जो है आप सिलेक्शन ले सकते हैं। तो मैं आपको सेकंड Exam के लिए जो जो चीज़ें बताऊंगा उसको फॉलो करना है आपको, ठीक है। ये जो वीडियो है, अगर आप मेडिकल में अपना फॉर्म डाले हैं आपके लिए भी है, अगर इंजीनियरिंग में फॉर्म डाले हैं तो आपके लिए भी है, और जो क्लेट में फॉर्म डाले हैं उनके लिए भी है, ठीक है। देखिए क्लेट के स्टूडेंट जितने सारे विद्यार्थी देख रहे हैं, ठीक है, मैं आपको बता देना चाहूँगा, देखिए अगर आप लोगों का फर्स्ट Cutoff ज़्यादा विद्यार्थी का नहीं जाता, क्योंकि क्लेट में बहुत ही ज़्यादा कम फॉर्म डाला जाता है, ठीक है, डालते हैं विद्यार्थी लोग, तो इसमें क्या है, हो सकता है कि आप लोगों का फर्स्ट लिस्ट में ही जो है बच्चे लोगों को सिलेक्ट कर लिया जाए। लेकिन ये जो मेडिकल के स्टूडेंट्स हैं और जो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स हैं, इन लोगों का जो है सेकंड Exam जरूर होगा, ठीक है। तो दोस्तों आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ कि सेकंड Exam के लिए आपको क्या पढ़ना चाहिए, साथ ही साथ मैं ये समझाऊंगा कि selection process क्या है। देखिए बहुत सारे विद्यार्थी को पता नहीं हो पा रहा है कि कैसे सिलेक्शन हम लोग को किया जाएगा, ठीक है। तो मैं इस वीडियो पर कंप्लीट चीज़ें बताऊंगा। देखिए बहुत सारे विद्यार्थी पूछते हैं कि सर अगर फर्स्ट लिस्ट में हम लोग का नाम आ जाएगा, यानी कि जो हम लोगों ने जिला स्तर पर Exam दिए हैं, अगर जो है आप जो आपका जो वीडियो देखकर हम लोग को पता चला कि मई महीना के फर्स्ट वीक तक रिजल्ट आ जाएगा, तो उसमें अगर हम लोग का नाम आ जाएगा तो क्या हम लोग सिलेक्शन हो जाएंगे, मतलब हम लोग को सिलेक्ट किया जाएगा। तो मैं इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी दूंगा, टेंशन नहीं लेना है। तो सबसे पहले मैं आपको selection process ही समझा देता हूं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आप लोगों को सेकंड Exam के लिए क्या पढ़ना चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आप लोग एक एक चीज़ को ध्यान से सुनिएगा, ठीक है ना दोस्तों। आप लोग यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा, एक एक चीज़ आप लोगों का क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग selection process की ही बात कर लेते हैं। तो देखिए सिलेक्शन कैसे आप लोगों को किया जाएगा, मतलब सिलेक्ट कैसे किया जाएगा, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आप लोगों ने जिला जो है, जिला स्तर पर आप लोगों ने Akanksha 40 का Exam दिया है, ठीक है। जिला स्तर पर जो Exam हुआ है इसे हम लोग बोल सकते हैं फर्स्ट Exam, ठीक है। इसे हम लोग क्या बोल सकते हैं, फर्स्ट Exam बोल सकते हैं, ठीक है। ये जो आप लोग के पास Exam हुआ, ठीक है, इस Exam का जो रिजल्ट है वो मई महीना के फर्स्ट वीक तक आने की संभावनाएं हैं। देखते हैं जो भी होगा आगे, जो भी अपडेट आएगा आपको दिया जाएगा। चैनल पर न्यू आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आप लोगों को दोस्तों Akanksha 40 में सेलेक्ट होना ही है, तो जरूर से जरूर इस चैनल पर बने रहिए, ठीक है। देखिए आप लोग का मई महीना के फर्स्ट वीक तक रिजल्ट आने की संभावनाएं हैं, तो इसमें जो रिजल्ट आप लोग का आएगा, ठीक है, इसमें जो आप लोग का रिजल्ट आएगा, जिसमें आप लोगों का ये जो फर्स्ट Exam है इसका रिजल्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। जिसमें अगर आप लोगों का नाम होगा ना, जिस लिस्ट में अगर आप लोगों का नाम होगा तो आप लोग जो है सेकेंड Exam के लिए एलिजिबल होंगे, ठीक है। सेकेंड Exam के लिए एलिजिबल होंगे, है ना। फिर आपको सेकेंड Exam देना पड़ेगा, ठीक है। बात को ध्यान से गौर से समझिए, मैं बहुत ही आसान भाषा में बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है।
जो आप लोगों ने जो है जिला स्तर पर आप लोगों ने जो एग्ज़ाम लिखा है, ठीक है, मैं कलर को थोड़ा सा चेंज कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को बारीकी से समझ में आए, ठीक है, समझना बहुत ही ज़रूरी है। देखिए जो आप लोगों ने जिला स्तर पर एग्ज़ाम दिए हैं ना, तो इसका जो इसे हम लोग बोल सकते हैं फर्स्ट एग्ज़ाम, ठीक है। इसका जैसे रिजल्ट आएगा, ठीक है, इसका जैसे रिजल्ट आएगा, अगर इस रिजल्ट जो एक पीडीएफ आप लोगों को दिया जाएगा, जारी होगा, ठीक है, पीडीएफ के रूप में, है ना, इसमें जितने विद्यार्थियों का चयन किया जाएगा तो इसी पीडीएफ पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है ना, बात समझ गए। तो दोस्तों ये जो पीडीएफ आप लोगों का होगा, इस पीडीएफ में अगर आपका नाम होगा, बोले तो इस रिजल्ट में अगर आपका नाम होगा तो आप सेकेंड Exam के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। किस Exam के लिए एलिजिबल हैं, तो आप सेकेंड Exam के लिए एलिजिबल है, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा मेरे बात को दोस्तों, इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ठीक है। और ये सेकंड Exam कहाँ पर होगा, क्या होता है सर, तो चलिए मैं बता देता हूँ। देखिए सेकंड Exam आपको पास करना होगा, ठीक है। अगर फर्स्ट लिस्ट में नाम भी आ जाएगा, ठीक है, फर्स्ट लिस्ट में अगर आप लोगों का नाम भी आ जाएगा दोस्तों, इससे कोई आप लोगों का दिक्कत नहीं है, नाम आ, आ जाए तो आप सेकंड Exam के लिए एलिजिबल होंगे, ठीक है। लेकिन सेकंड Exam के लिस्ट में भी नाम आना चाहिए, ठीक है, तब आपको सिलेक्ट किया जाएगा। बात को ध्यान से समझिए, है ना। फर्स्ट लिस्ट में नाम आने से बहादुरी नहीं है, आपको सेकंड Exam की भी तैयारी करना होगा, ठीक है। ये सेकंड जो Exam होगा ये रांची में होगा, इसको भी आपको पास आउट होना पड़ेगा, ठीक है। जिसको पास करेंगे तो ही आप लोगों को सिलेक्ट किया जाएगा, है ना। जैसे आप लोग मान के चलिए ये Exam दिए, जिसके बाद इसका भी रिजल्ट देखिए, इसका रिजल्ट आने में देरी नहीं होता है, ठीक है। सेकंड Exam का रिजल्ट जल्द ही दिया जाता है क्योंकि यहाँ पर कम विद्यार्थी है ना। यहाँ पर मान के चलिए फर्स्ट लिस्ट में कुछ विद्यार्थी का नाम आएगा, ठीक है, सेकंड लिस्ट में, सॉरी सेकंड बता रहे हैं, जो यहाँ पर मेडिकल में कुछ नाम आएगा, क्लेट में कुछ नाम आएगा और इंजीनियरिंग में कुछ नाम आएगा। हो सकता है क्लेट का फर्स्ट में ही हो जाए, है ना। रही बात इंजीनियरिंग और मेडिकल का, तो इन दोनों का Exam होगा और रिजल्ट जल्द से जल्द घोषित हो जाएगा क्योंकि वो ओ एम आर सीट पर Exam हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर बात समझिए। अब देखिए यहाँ पर ये जो रिजल्ट आएगा, इसमें ये जो इसे हम लोग क्या बोलेंगे, इसे हम लोग बोलेंगे सेकेंड लिस्ट, ठीक है। सेकेंड लिस्ट में आप लोगों का जो है यहाँ पर भी अपना नाम होना चाहिए। अगर इस लिस्ट में नाम होगा तो आपको फाइनली जो है सिलेक्ट किया जाएगा। आप रांची में जो है आप फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। आप रांची में फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाई कर सकते हैं, चाहे आप मेडिकल से पढ़ाई करें चाहे इंजीनियरिंग से करें। बात समझ में आ गया। आई होप कि आप लोगों को selection process समझ में आ गया होगा, ठीक है। आप बात करते हैं सेकेंड Exam में क्वेश्चन कहाँ से पूछेगा, तो मेरे बात को ध्यान से सुनिएगा। देखिए यहाँ पर ये जो सेकेंड Exam का शुरुआत हुआ, देखिए 2022 में भी सेकंड Exam हुआ था, 2023 में भी सेकंड Exam हुआ और 24 में भी होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर 22 का जो सेकंड Exam का पेपर है, है ना, इसको आप लोगों को ये जो दोनों पेपर है जिसे हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बोलेंगे, इसको आप लोगों को दोस्तों तैयार कर लेना है। अब बहुत सारे विद्यार्थी बोलेंगे सर मेरे पास क्वेश्चन नहीं है, तो मैं आपको बता दूं टेंशन नहीं लेना है। जो ये 2022 का जो पेपर है ना, ये इसका मैं क्या करूँगा, जो टेलीग्राम चैनल है उसमें मैं पीडीएफ दे दूंगा, ठीक है। तो आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो जाना है, उसका आप पीडीएफ दे दूंगा। साथ ही साथ यूट्यूब पे, साथ ही साथ यूट्यूब पे जिसका वीडियो सॉल्यूशन आप लोगों को दे दिया जाएगा, इसीलिए टेंशन नहीं लेना है, आप लोग तैयारी करते रहिए, ठीक है। तो आप लोगों का क्वेश्चन इस वर्ष कहाँ से आएगा, तो मेन थीम है कंप्लीटली आप लोग टेंथ को पढ़ाई कर चुके हैं तो इसको रिवीजन कीजिए। साथ ही साथ इलेवेंथ के कुछ गिने चुने टॉपिक है जो कि मैं आप लोग को जल्द बता दूंगा, ठीक है। तो कम से कम अभी इतना कीजिए। और मेन जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, अगर कुछ भी नहीं करना चाहते हैं तो 22 का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस एंड 23 का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करके चाहिए चले जाइए। यहाँ पर बहुत सारा क्वेश्चन जो है आप लोग को एग्जाम में डायरेक्टली देखने को मिलेगा, ठीक है। बात समझ गए। देखिए बाईस में भी, बाईस में जो एग्जाम हुआ था यहाँ से काफ़ी सारा सवाल तेईस में आया था, इसलिए तेईस का काफ़ी सारा सवाल जो है आप लोगों को चौबीस में देखने को मिलेगा। इसलिए आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को मैं रिकमेंड करूंगा कि आप लोग जरूर इसे पढ़ करके जाएं, आपको समझ में आ जाएगा कि क्वेश्चन Second Exam में किस लेवल का पूछा जाता है, ठीक है। तो आज के सेशन में मैंने आपको बताया मेन थीम क्या है। आप लोगों के पास जो भी बुक है, चाहे एनसीईआरटी हो चाहे कुछ भी बुक हो, तो अभी आप लोग टेंथ के एक एक चैप्टर को अच्छे तरीके से पढ़ाई कर लीजिए और इलेवेंथ का कुछ कुछ टॉपिक मैं आप लोगों को बता दूंगा, पढ़ा भी दूंगा यूट्यूब पे, ठीक है। इतना समझ में आ जाने के बाद मैं नेक्स्ट जो वीडियो लाऊंगा, ठीक है, जो हम लोग का नेक्स्ट वीडियो होगा जिसमें मैं आप लोगों को Second Exam का, ठीक है, यहाँ पर मैं क-, क्या करूँगा, Second Exam का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, है ना, सेकंड, एक मिनट, यहाँ पर हम Second Exam लिख दे रहे हैं, ठीक है। Second Exam का जो, अ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है, Second Exam का जो पी वाई क्यूज़ है, इसका आज हम लोग इसका क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में सॉल्यूशन जो है करेंगे। हो सकता है हम लाइव करवाएं या हो सकता है रिकॉर्डेड ही दे दें, ठीक है। रिकॉर्डेड देना ही सही रहेगा, लाइव, अ, जो है थोड़ा सा प्रॉब्लम करता है, इसलिए हम, अ, जो है देखेंगे, है ना। अगर लाइव होगा तो लाइव देंगे, रिकॉर्डेड होगा तो रिकॉर्डेड देंगे, ठीक है। आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होने देंगे, आप लोग सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करो, ठीक है। उसके बाद देखिए आप लोगों को आगे क्या करना है नीचे कमेंट सेक्शन में बताओगे। और दोस्तों इलेवेंथ के साथ साथ अगर आप लोग कंपटीशन की तैयारी करना चाहते हो तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इलेवेंथ में काफ़ी सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है जिसकी तैयारी इस चैनल पर कराया जाएगा, ठीक है। तो I hope कितना समझ में आ गया। अभी आप लोग Akanksha 40 के Second Exam का प्रिपरेशन कीजिए, आगे जो भी होगा आप लोगों को छोटे मोटे जो भी जानकारी चाहिए आप लोगों को दिया जाएगा, टेंशन नहीं लेना है। और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन जरूर कर लेना। तो Second Exam के लिए क्या आपको पढ़ना है, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पढ़ाई करो एंड टेंथ के जो सिलेबस है उसको आप लोग देखो थोड़ा बहुत, ठीक है। अ, और मैं आप लोगों को जल्द प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन का जो सोल्यूशन है वो यूट्यूब पे कराऊंगा। तो मेरे ये वीडियो देखने के बाद selection process और Second Exam के लिए क्या पढ़ना चाहिए आपको समझ में आ गया होगा। तो जल्द मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।